नमस्कार, मैं doctor Mrigank Shekhar Sharma, Chief of General Surgery, Minimal Access and Bariatric Surgery, Columbia Asia Hospital, Palam Vihar में। मैं एक लैप्रोस्कोपिक और bariatric सर्जन हूँ और आज मैं आपके साथ Bariatric Surgery यानी कि मोटापे के सर्जरी के बारे में कुछ बात करने के लिए आया हूँ। जब किसी का मोटापा उस हद तक बढ़ जाते हैं कि वो अपने आप एक बीमारी बन जाते हैं, तो उनको Bariatric Surgery यानी कि मोटापे की सर्जरी की ज़रूरत पड़ती है। Bariatric Surgery एक्चुअली एक जेनेरिक टर्म है और ये करीबन 100-120 साल से चल रहा है। पहले इतना पॉपुलर नहीं था क्योंकि ये ओपन तरीके से किया जाता था जिसमें एक बड़ा सा कट लगता था। पंद्रह करीब 15-20 साल से ये लैप्रोस्कोपी यानी दूरबीन के ज़रिए किया जा रहा है, इसीलिए लोगों में इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ गया है। Now Bariatric Surgery तभी ज़रूरत पड़ती है जब किसी का बीएमआई यानी बॉडी मास इंडेक्स एक हद से बढ़ जाए। इंडियन पॉपुलेशन में अगर किसी का बीएमआई 37.5 से ज़्यादा हो, साथ में ऐसा कोई एक बीमारी हो जो मोटापे के साथ रिलेटेड हो, जैसे डायबिटीज़, हाइपरटेंशन, खराटे लेने के प्रॉब्लम, घुटने के प्रॉब्लम, यंग फीमेल्स में पॉलीसिस्टिक ओवरियन डिजीज़ है, तो इनको Bariatric Surgery की ज़रूरत पड़ती है। Now Bariatric Surgery एक ऐसा सर्जरी है जो आपको उस स्टेज तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं जब आपका वेट ऑलमोस्ट नियर नॉर्मल था। And as I said, bariatric surgery actually एक जेनेरिक टर्म है, इसमें अलग-अलग सर्जरीज होते हैं। जो सबसे कॉमन सर्जरी है दुनिया भर में, इसको लैप्रोस्कोपिक स्लीव गैस्ट्रेक्टमी बोला जाता है। इसमें हम क्या करते हैं कि दूरबीन के ज़रिए स्टमक यानी खाने की जो थैली है उसका साइज़ को छोटा कर दिया जाता है। राइट? पेशेंट अगले ऑपरेशन के करीब 4-5 घंटे बाद उनको चलाया जाता है एंड ऑलमोस्ट 90-95% लोगों को अगले दिन छुट्टी कर दिया जाता है। इसका एडवांटेज क्या होता है कि अगले 1 से 1.5 साल तक मरीज़ का जो एक्सेस बॉडी वेट है, सपोज किसी का वेट एक्चुअली 50 किलो होना चाहिए बट है 100 किलो, that means उनका एक्सेस बॉडी वेट करीबन 50 किलो है। तो अगले 1 से 1.5 साल में उनका जो एक्सेस बॉडी वेट है उसका और ऑलमोस्ट 70 टू 80% रिडक्शन हो जाते हैं, मतलब 50 किलो में से करीबन 35 किलो घट जाते हैं। Besides weight loss, the other advantage of bariatric surgery is that कि ना सिर्फ वजन घटता है बट मोटापे के साथ जो, जो मेडिकल प्रॉब्लम्स है, जैसे मैंने बताया था blood pressure, high blood pressure या डायबिटीज़, वो भी घटने का जो चांस है या परमानेंटली रिड्यूस होने की जो चांसेस है वो अराउंड 70 टू 80% है। अगर डायबिटीज़ का ड्यूरेशन 10 साल से कम है तो ऑलमोस्ट 75% लोगों में डायबिटीज़ कंप्लीटली रिवर्स हो जाते हैं। So is the case with high blood pressure. खराटे लेने की प्रॉब्लम भी सॉल्व हो जाते हैं।
अगर किसी के घुटना परमानेंटली डैमेज नहीं हुआ है तो वो भी बहुत हद तक रिवर्स होते हैं। ऑफ कोर्स जिनका घुटना परमानेंटली डैमेज हो चुका है उनको नी रिप्लेसमेंट की ज़रूरत पड़ती है, बट उनमें भी आउटकम बेटर होता है क्योंकि वेट रिड्यूस हो गया है। सो, इसीलिए बिकॉज ना सिर्फ वजन घटता है बल्कि उनके जो मेटाबॉलिक प्रॉब्लम्स है या मेडिकल प्रॉब्लम्स है वो भी घट जाते हैं, इसीलिए Bariatric Surgery को मेटाबॉलिक सर्जरी भी माना जाता है, राइट। जैसे मैंने बताया, जैसे गॉल ब्लैडर की ऑपरेशन, अपेंडिक्स की ऑपरेशन या हर्निया का ऑपरेशन दूरबीन से कर दिया जाता है और अगले दिन मरीज़ यूजुअली वो घर वापस जाते हैं, वैसे ही Bariatric Surgery दूरबीन के ज़रिए से किया जाता है और पेशेंट्स ऑलमोस्ट 95% पेशेंट्स अगले दिन घर जाते हैं। हाँ, ये ऑफ कोर्स है कि पहले दो हफ्ते उनको थोड़ा सा सॉफ्ट डाइट पे रहना पड़ता है क्योंकि उनका स्टमक का ऑपरेशन हुआ है। This is becoming a very popular operation because मोटापा एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है, स्पेशली इन नॉर्दर्न इंडिया। ना सिर्फ मोटापा, मोटापे के साथ जो मेडिकल प्रॉब्लम्स है वो बहुत बड़ा एक प्रॉब्लम हो गया है। इनफैक्ट इंडिया को diabetes capital of the world माना जाता है क्योंकि यहाँ पे सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन ऑफ डायबिटीज़ पेशेंट्स मिलते हैं, राइट। सो इसीलिए ये जो सर्जरी है ये दिन ब दिन ज़्यादा पॉपुलर होता जा रहा है। The good thing is that very recently insurance companies जो है उन्होंने भी इस सर्जरी को कवर करना शुरू किया है, राइट। पहले ये इंश्योरेंस कंपनीज इसको कवर नहीं करते थे, but of late they have started covering this surgery under the insurance cover. So the popularity of the surgery is going up day by day. Yes, जैसे बाकी ट्रीटमेंट में एक क्राइटेरिया रहता है, Bariatric Surgery के लिए भी एक सर्टन क्राइटेरिया रहता है। जब लोग मोटिवेटेड होते हैं तो उनके रिजल्ट्स बहुत अच्छे होते हैं एंड उनको एक नई ज़िंदगी मिलती है, क्योंकि हम मानते हैं कि मोटापा या ओबेसिटी जो है it's literally the mother of all illnesses and मोटापे को घटाने से ना सिर्फ एक्चुअल फिजिकल मोटापा घटता है बल्कि उनके साथ जो मेडिकल प्रॉब्लम जुड़ी हुई है उनका भी रिजोल्यूशन या रिवर्सल हो सकती है। Thank you so much.